सो हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज के इस video पे हम बात करने वाले हैं कि yt studio पे एक ऑप्शन रहता है जिसमें लिखा है content suggesting you. आप देख लीजिए, आपको यहाँ पे दिखाई देगा जिसमें लिखा है content suggesting you. तो इसका क्या मीन्स है, यानी इसका क्या मतलब है, इसमें एक मैसेज लिख करके आ रहा है। इस मैसेज पे लिखा है not enough traffic data to show this report. तो इस मैसेज का क्या मीन्स है और आपके content suggesting you पे आपका डाटा क्यों नहीं शो कर रहा है, आप किस प्रकार से इसमें डाटा लाएंगे, मैं इसकी पूरी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ। यानी कि content suggesting you का डाटा आप किस प्रकार से अपने yt studio पे लाएंगे, इसकी पूरी जानकारी मैं आपको इस video पे देने वाला हूं। तो content suggesting you की पूरी जानकारी को समझने के लिए केवल आपको इस video को शुरू से लेकर आपको अंत तक देखना है। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हो तो channel subscribe करके बेल घंटी को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि यूट्यूब से संबंधित मैं ऐसी वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ। तो चलिए बिना देरी की video में आगे बढ़ते हैं। Content suggesting you की पूरी जानकारी को समझाने के लिए मैं आपको यहाँ पे स्टार्टिंग समझाता हूँ, आपको यहाँ पे क्या प्रोसेस करना है। इसके लिए आपको यहाँ से आना बैक देख लीजिए, मैं यहाँ से आ चुका हूँ बैक। बैक आने के बाद आपको अपना yt studio app यहाँ से ओपन करना है। देख लीजिए मैं अपना yt studio app यहाँ से ओपन कर लिया। इसके बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा एनालिटिक्स। आप देख लीजिए आपको यहाँ पे तीसरे नंबर पर आपको दिखाई देगा एनालिटिक्स ऑप्शन। आपको यहाँ पे एनालिटिक्स में क्लिक करना। देख लीजिए मैं इसमें क्लिक कर लिया। इसके बाद आपको यहाँ पे ऊपर साइड दिखाई देगा कंटेंट का ऑप्शन। आपको यहाँ पे कंटेंट के ऑप्शन पर क्लिक करना। देख लीजिए मैं यहाँ पे कंटेंट के ऑप्शन पर क्लिक कर लिया। इसके बाद आपको यहाँ ऊपर साइड स्क्रॉल करना। देख लीजिए मैं यहाँ पे ऊपर साइड स्क्रॉल करता हूँ, सेम इस प्रकार से आपको स्क्रॉल करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा how viewers find your shorts. तो आपको इसमें स्क्रॉल करना। देख लीजिए मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ, सेम इस प्रकार से आपको स्क्रॉल करना राइट साइड को। इसके बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा content suggesting you. आप देख लीजिए आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है ना content suggesting you. इसमें एक मैसेज लिख करके आ रहा है। इस मैसेज पे लिखा है not enough traffic data to show this report. तो मैं आपको बता दूं जो आपका यहाँ पे मैसेज आ रहा था, यह मैसेज क्यों आ रहा है, content suggesting you का क्या मीन्स है। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे समझा दूं कि content suggesting you का क्या मतलब है। Content suggesting you का मतलब ये होता है जो आपने अपने चैनल पे वीडियो को अपलोड करके रखा है वह वीडियो किन किन वीडियो के सजेस्टेड में जाती है। यानी कि जैसे मान लीजिए कोई एक वीडियो ऊपर देख रहा है यूट्यूब पे और उसके नीचे जो वीडियो दूसरी आती है, ऑटोमेटिक जो दूसरी वीडियो नीचे आ जाती है उसे बोलते हैं सजेस्टेड वीडियो। तो यानी कि जो आपकी वीडियो रहती है तो आपकी वीडियो किन किन वीडियो के सजेस्टेड में जाती है, उसका मतलब यही होता है। तो यहाँ पे जो लिखा है not enough traffic data to show this report, तो इसका डाटा यहाँ पे क्यों नहीं शो कर रहा? इसका डाटा इसलिए यहाँ पे नहीं शो कर रहा क्योंकि यानी आपके वीडियो पे पर्याप्त मात्रा में डाटा नहीं होगा, इस वजह से आपका यह मैसेज आ रहा है। यानी कि आपके वीडियो पे व्यूज़ कम आए होगा, इस वजह से आपका यह मैसेज आ रहा है। जैसे आपके वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आएंगे तो आपका डाटा यहाँ पे शो करने लगेगा। तो किस प्रकार से आपका डाटा शो करेगा मैं आपको यहाँ पे लाइव प्रूफ दिखाऊंगा। तो मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ बैक करके, देख सकते हैं मैं यहाँ पे से बैक कर दिया। सेम इस प्रकार से आपको बैक कर देना। यह मेरा दूसरा एक चैनल था, मैं आपको यहाँ पे एक दूसरा चैनल आपको ओपन करके दिखाता हूँ। तो आप यहाँ पे देख लीजिए मेरा मेन चैनल है जो कि आपको यहाँ पे दिखाई देगा Technical Avineesh। इसके बाद आप यहाँ पे एनालिटिक्स ऑप्शन पे क्लिक करना। देख लीजिए मैं यहाँ पे एनालिटिक्स के ऑप्शन पे क्लिक किया, सेम इस प्रकार से आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको कंटेंट के ऑप्शन पे क्लिक करना। देख लीजिए मैं यहाँ पे कंटेंट के ऑप्शन पे क्लिक कर लिया। इसके बाद आपको ऊपर साइड स्क्रॉल करना, देख लीजिए मैं ऊपर साइड स्क्रॉल कर लिया। इसके बाद आपको यहाँ पे दिखाई देगा how viewers find your video, तो आपको यहाँ पे राइट साइड स्क्रॉल करना, देख लीजिए मैं राइट साइड को स्क्रॉल कर लिया। इसके बाद आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है Content Suggesting you, इसमें आपको दिखाई दे रही वीडियो, तो आपको इसमें क्लिक करना, देख लीजिए मैं इसमें क्लिक कर लिया। सेम इस प्रकार से आपको इसमें क्लिक करना है, थोड़ा सा आपको वेट करना है। तो आप देख लीजिए आपको यहाँ पे बहुत सारी वीडियो दिखाई देगी, जो कि आपकी यह वीडियो नहीं है, यह वीडियो किसी दूसरे क्रिएटर्स की है। तो आपको yt studio पे यह क्यों शो कर रहा है, क्योंकि इन वीडियो के नीचे आपकी वीडियो आ रही है। तो किस प्रकार से आप पता लगाएंगे मैं आपको समझाता हूँ। तो आपको इसी वीडियो पे क्लिक करना, देख लीजिए मैं ऊपर साइड वीडियो में क्लिक किया। इसके बाद आपको यहाँ पे ऊपर साइड दिखाई देगी वीडियो, इसके नीचे आपको यहाँ पे सेकंड वीडियो दिखाई दे रही है, यानी कि जो सेकंड वीडियो आती है ऑटोमेटिक जो नीचे साइड वीडियो आती है उसे बोलते हैं सजेस्टेड वीडियो। तो इस प्रकार से आपकी वीडियो सजेस्टेड में आती होगी। मैं आपको दिखाने के लिए यहाँ पे क्लिक किया था, तो जो यहाँ पे वीडियो दिखाई दे रही है तो इन वीडियो के नीचे आपकी वीडियो आती है, इसे बोलते हैं सजेस्टेड वीडियो। यानी जो आपकी वीडियो रहती है आपकी वीडियो इन वीडियो के नीचे आती है, नीचे सजेस्टेड में आती है, इसे बोलते हैं Content Suggesting you. तो इस प्रकार से आप पता लगा सकते हैं कि आपकी वीडियो किन किन वीडियो के सजेस्टेड में आ रही है। इसका डाटा यहाँ पे शो कर रहा है क्योंकि मेरे वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आ रहा है, मेरा चैनल बड़ा है, इस वजह से आपको यहाँ पे डाटा शो कर रहा है। डाटा क्यों कब नहीं शो करता है, जब आपके वीडियो पे कम व्यूज़ आते हैं, जब आपका डाटा यहाँ पे शो नहीं करता, उस प्रकार से आपका मैसेज आता है। तो I hope आपको जानकारी समझ में आ गई होगी। यदि आपको जानकारी समझ में आ गई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को subscribe करके बेल घंटे को प्रेस कर लीजिएगा। यदि आपको वीडियो में कुछ पूछना है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं उसको रिप्लाई जरूर करूंगा। तो जब तक के लिए thanks बात, तो चलिए फिर अगले वीडियो में मिलते हैं। जब तक के लिए tata bye bye take care.